नमस्कार वीटियस लाइव नियूज में आपका स्वागत है स्यूक किसान मोर्चा के आवहान पर जहां देश भर में आज रेल रोको अभियान चलाया जा रहा है तो वहीं चर्खिदादरी की बात करें तो पातुवास गाउं के नजदिक रेल को रोकने के लिए किसान एक तृत हो चुके है जहां पर किसानों दोवारा रेलवे ट्रैक पर बैठा गया है कैमरामें से जहूंगा एक बार दिखा दे कि रेलवे ट्रैक पर पूरी तरह से किसान बैठ गए है यहां से दो ट्रैक गुजर रहे हैं दोनों ट्रैक को पर पूरी तरह से किसान बैठ तुके है और किसी भी तरह से रेलवे को नेदाने के लिए कहा जा रहा है साथ ही आपको बता दे कि विवानी की तरफ से आ रही एक माल गाड़ी को चर्खी दादरी में ही रोक दिया गया है रेलवे की तरफ से बताया जा रहा है कि रेल गाड़ी को वहीं पर रोका जाएगा चार घंटे तक दादरी से रेल आगे नहीं बढ़ेगी और यहाँ पर किसानों दवारा भी रेल रोकने के पूरे इंतजाम किये गए थे जहाँ पर कैमराबेंट से चाहूंगा कि एक बार पीछे लाल गपड़ा दिखा दे जो यहाँ ट्रैक से 500 मिटर की दुरी पर लगाया गया है और साब तोर पर संकेत दिया गया है कि रेल वे को किसी भी रूप में गे नहीं आने दिया जाएगा इसी परकार से दूसरी तरफ भी कपड़ा लगाया है और रेल को आने के लिए रोका गया है साथ ही अगर ट्रैक की बात की जाए तो एक ट्रैक पर पुरुष ट्रैक के उपर बैठे हैं तो दूसरी तरफ महिलाएं भी यहाँ पर बैठी है जो रेल को रोकने का काम करेंगी तो इस वक्त हमारे साथ खोगाट खाप 19 के परधान भी मौजूद है उनी से बात करते हैं कि किस परकार से कारी कर्म रखा गया है जी परधान जी किस परकार से आज कारी कर्म रखा गया है जैसे कि सब को पता है सजुद किसान मोर्चा के जो भी अब तक आदेश आई है पूरी खापा ने सारे सामाजी किसान संगठना ने जो इस अंदोलन में समर्पित किसान वाई हैं वो सब ने उनको पूरी पालना किया पालन करवाया हुनका तो आज जैसे सुट मुर्चा का आदे से 12 से 4 बजे तक ना 4 गंटा का रेल्लों को अभियान गा उसमें भी दादरी जिले की तरफ से गहां पत्तुवास का पूइंट है तो इसमें सारी जिले की खाप, सारे सामाजिक संगठन, किसान, संगठन, करमचारी संगठन और हमारी मातर सक्ती, जितने भी किसान वाईयां ने इस मांदोलन के परतिसंबर पित हैं उन सब के सईयोग से, आज इस दादरी रेलवे ट्रेक को जाम किया गया है, जार गंटे के लिए रेलवे की तरफ से किसी परकार का नोटिस दिया गया आपको? ना, कोई नोटिस नहीं हमारे पास, और नोटिस आएगा भी, हमारी मांग जब तक पूरी नहीं होगी अगर यहां पर रेल आजाती है तो किस परकार के इंतिजाम किया गया है, यहां जिकर हो गया था कि दादरी में रेल आई रही है, तो सारे रेल वे ट्रेक पे बैठेगे, अब तो रेल वे वे वाण देखना है, सरकार में देखना है कि वह मरा उपरते ले जागी, यह भाई खड़ी कर लेंगे, यह तो अब उनकी उनको देखना है, हमारा काम है, सुवत किसान मोर्चा का जो आदेश आया है, बारा से और चार बजे तक, उसको भाई बिलकुल सो की सो परसेंट उसकी पूरी पालना होगी जहां सुवत किसान मोर्चा की तरब से का गया था कि या तरी अगर यह परसे होते हैं, तो उनके लिए क्या सुविदा की गई है, देखो, जैसे कोई आने जाने हैं तो हमने पूरे वालेंटीरां की जिम्मेदारी लगा रखी है, बाई यह रोड है साथ साथ में, कोई भी यह रोड है, उनको खाने पीने की चाहिकी, जलेपी, लड्डू, और भाई पकोडे, सारी चिज्जां की व्यवस्था है, यहां पर हलुआ, और जितने भी भाई जो बाहर से आ रहे हैं, बिल्कुल उनको यह व्यवस्था नहीं करेंगे, उनकी बिल्कुल बड़िया, उनक कर जा गया है, रेलवेट ट्रेक को जाम करने के लिए, सत्गामा काप के परदान भी यापर मुदूद है, तलियों नहीं से बाहत कर से है, जी परदान ची, सत्गामा काप की तरफ से किस परकार से यहां पर पहुशा गया है, बाहिजी, हम इस किसान अंदोलन को और तेज़ अब सकते हैं, तो यह जारि रहेगा, घ्राव पर जंता है, अगर जंता कि नहीं है मुद्य विमार देगी, जले हैं पर खापनेताव को पुरा वरोसा है कि उनके इस कडम से सरकार पर पूरा दबाव पड़ेगा आने वाले समय में यह भी देखना रहेगा कि क्या सरकार पर इससे दबाव पड़ता है जी परदान जी आज का किस तरह से कारिय करम रखा गया है आज का कारिय करम आज 18 तारिक को अम दाजरी जिले की पात्वास रेल्वे स्टेशन के साथ में रेल लो को अब इयान मैं यहादा आजरी जिले के सब घापें और आजारों के सेंख्या में आदमीं और महिलाएं यहा पूचें नवज़वान साथी पूचें और 36 ब्रादरी के बाइं पूचें पाज का अमारा कारिय करम बहुत च्छानती और अनुशासन चे रेल लोग को अभियान है और इसका बहुत ही बढ़ी या तरीके से हम अपना निबारे हैं शांगवान गाम के गाम में आसे काफी दूर हैं तो वहां से कितनी संध्या में लोग पहुचे हुए हैं शांगवान खाप बेशक दूर हो या हमारे तो हर घर से एक आत्मी और ते काफी मात्रा में आये हुए हैं शांगवान खाप के परदान ने कल रोत तक में बैठक भी बोलाई थी उसके बाद क्या कुछ नए फैसले लिए गए हैं उसके बाद तो एक तो आंदोलन को तेजी दिलाने के लिए तेजी दूसरा वहां श्रव खाप में जो जैपरकास मंत्री हैं दलाल के लिए तो हमें यह आदेश हुआ है कि उसको दलाल नहीं कहना दलाल खाप की तरफ से यह आदेश हुआ है तो जाति भाईशकार से और आन्दल उनको तेजी करने के लिए तेजी करने के लिए तो देखे किस परकार से खोगार्ट सागवान के साथ सबी खापे यहां पर मोदूद हैं और पूरी तरह से ट्रैक को जाम कर जिया गया है। लेकिन मोदी जी के दिमाग में एक प्रसेंट भी यह नहीं आ रहा है। इस परकार से काड़ी करमायो जित किये हैं। जी आपर आपको आए हैं। इस परकार से रेल को रोकने के लिए परियास किया जाएंगे अगर रेल आजाती हैं। तो परियास यह हैं हम ट्रेक पे बैठे और ट्रेक पे बैठे रहेंगे। अगर रेल आजाती हैं तो कोई नहीं रेल हमारे उपर से निकल जाएगी। क्योंकि आज हमें मरने और कटड़े के लिए यहां पे बैठे हुए हैं। मार तो सरकार ने वैसे भी दिया। अगर यह तिन्नों काड़े कानून आजाते हैं तो हमारा देश बिलकुल बूग की कार बूग के कगार पे खड़ा है। कुछ और महिलाओं से बात्चित करते हैं जी आप पर पहुचे हैं तो क्या कुछ कहेंगे। तो देखिए आप यहां पर महिलाओं कह रही है कि साफ तोर पर अगर रेल आजाती है तो रेल उनके उपर से ही जाएगी। सार गंटे के दोरान जो बंद बुलाए गया है इस दोरान महिलाओं ट्रैक से नहीं उठेगी। कुछ और भी महिलाओं जो हमारे साथ बात्चित करना चाती हैं उनसे बात करते हैं। जी। यह हम यहां जोपने आए राता हैं। यह हमारे भाईयों को दुखी ने करते हैं। लेकिन हम अपने तिनों काननों को रज करवाने के लिए यह कुछ यह कदम उठा है। और इस लिए क्योंकि जो बाते मुझी ने कहिए उसके बिल्कु उल्टा दला है। अगर रात भूड़े पैसे अगे तो पाला पैसा करेंगे वो फिल्टू करेंगे। हर छी दुरू की उल्टी है। वो फोई भी बेरोद गर उनके टाइम अपड़ी है। सीना दोरी उनके टाइम अपड़ी है। झौक्त करने ये रड हों कुंकि हमारे पॉलिए सब जीजल विद्ट다면 पट्रोल मंगा और यह सारा ही बतान में नगा यह तो सारा भार दी में आगे यह कुछ और भी मैला हैं जब उस्ते हैं जी आज ट्रैक पर बैटके सरकार को क्या संदेश दे रहे हैं वहीं आपना लड़ाई हैं किसी से नहीं देंगे डटके सामना करेंगे सरकार का जाए सरकार कितनी बार भी आ जाओ तो देखे यहां पर जाइर दोर पर खाजा रहा हैं सई ट्रैल कर्कार कितना ही समेह लगाले जाए यहां पर आंदोलन जारी रहेगा दूसरी करह आपको बता belangrijk कि आत्रीयों किया बिचनिया के लिए यहां पर जल्टक्र्टत किये गई हैं दूसरी तरफ परशासन के दवारा भी शुरक्षा के बुक्ता इंतिजाम किये गए हैं ट्रेल्डों को भियान के दोरान आगे का जो भी काने करम रहेगा हम आपको लगातार दिखाते रहेंगे आप जुड़े रहे हैं हमारे साथ और देखते रहे हैं